है, वो सारी चीज़ें, क्लास कब हो रही है कब नहीं हो रही है, पीडीएफ्स, ये सब मिल जाते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखिएगा और जवाब दीजिएगा, है ना। अच्छा, एक और चीज़, जिन्होंने भी प्रीवियस ईयर पेपर लिया है किरण पब्लिकेशन से CTET का, या फिर जो फोर थाउजेंड एमसीक्यू की एक बुक आती है वो ली है प्रैक्टिस के लिए, या कोई भी अगर बुक ली है और आप फीडबैक अगर आपको लग रहा है, क्योंकि उसमें उन्होंने आज ही मेरी बात हुई तो उन्होंने बताया कि चार क्वेश्चंस गलत थे, तो कई बार हमें गलतफहमी हो जाती है कि गलत हैं, तो आप उनको भेज सकते हैं support at the rate kicks dot co या डॉट इन पर, तो उनको फीडबैक भेजें। वो पाँच सौ रुपये देते हैं अगर कोई भी क्वेश्चन आप जो भेज रहे हैं और वो सच में गलत निकले प्रूफ के साथ, तो वो पर क्वेश्चन पाँच सौ रुपये देते हैं बच्चों को, है ना, जो भी निकालता है। तो खैर देखिएगा, तो इसका मतलब ये है कि गलतियाँ बहुत कम निकलेंगी, नहीं तो ऐसे पाँच पाँच सौ में तो उड़ जाएगा पैसा। देखिएगा एक बार, ये सब चीज़ें चलती रहेंगी। इधर आ जाओ वापस से, स्टार्ट करते हैं। सी कह रहे हैं सिक्सटी परसेंट लोग। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यह है कि in class five while discussing the chapter whose forest, यानी हुज फॉरेस्ट नाम का एक चैप्टर है, किसके जंगल पर चर्चा होती है जब आप क्लास फाइव की एनसीईआरटी पढ़ते हैं, EVS की यानी पर्यावरण अध्ययन की। The teacher narrated a true anecdote of Suryamani who started a centre named Torang. बहुत इंपॉर्टेंट है, तोरांग पे क्वेश्चन आता है, और सूर्यमणि भगत I think इनका नाम था, if I am not wrong. तो तो ये कक्षा पांच में एक चैप्टर है किसके जंगल, और इस किसके जंगल में एक किस्सा सुनाया सूर्यमणि के बारे में, जो कि एक सच्चा एनेक्डोट का मतलब होता है कि वो जो घटनाएं, जैसे डेली बेसिस पे बच्चे ने कुछ कर दिया स्कूल में तो वो एनेक्डोट बन जाता है, उस वो घटना है अपने आप में, और ये एक सच्ची घटना उन्होंने सुनाई टीचर ने, ताकि बच्चों को थोड़ा सा वो क्या हो, सेंसिटिव हो जंगल को लेकर के। आशीर्वाद देने की कृपा करें। पटना बिहार, बहुत बढ़िया। रॉकेट मामा, नाम भी आपका तो खतरनाक है। और तैयार रहिए, अब पढ़ाई आपकी कंटिन्यू पहले CTET के लिए करेंगे, फिर केवीएस के लिए करेंगे, यूट्यूब पर प्रैक्टिस करेंगे, बैचेस में आप सारे सब्जेक्ट्स देखेंगे ही अगर केवीएस की हम बात कर रहे हैं। और अदर सब्जेक्ट्स की जो मैराथन है आपकी वो ग्यारह तारीख से पहले निपटा देंगे CTET के लिए, क्योंकि डब्ल्यू बी टेट का भी एग्जाम है तो उन लोगों को भी हेल्प मिल जाएगी। तो हम लोग दो या तीन तारीख से शुरू कर देंगे मैराथन्स। सी ऑप्शन सिक्सटी एट परसेंट लोग कह रहे हैं। चलिए देखते हैं, और केवीएस पे प्रॉपर बात तब करेंगे जब एक बार ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा, और तभी आपका बैच या कोई भी कुछ भी टेस्ट सीरीज बैच उसके बाद ही सोचेगा। अभी तो किसी को पता भी नहीं है कि सिलेबस में क्या क्या चेंजेस हैं, तो केवीएस के बैच के लिए थोड़ा सा थम जाओ। के के आर जो पूछ रहे हैं बार बार, केवीएस का न्यू बैच कब आएगा मैम करियर will पर, पहले नोटिफिकेशन आएगा, हमें कोई जल्दी नहीं होती क्योंकि टीचर्स अच्छे हैं और कोई ऐसा कुछ नहीं है, तो जब तक प्रॉपर सारी डिटेल्स नहीं आ जाएंगी जब तक बैच नहीं आएगा। तो एक बार पाँच तारीख तक रुक जाओ, फिर आ जाएगा। हाँ, ग्यारह दिसंबर को डब्ल्यू बी टेट है, जल्दी मैराथन आ जाएंगे, उससे पहले मैं यही बोल रही हूँ आपको, टेंशन मत लीजिए, आपको ईदी अमीन इतना काम हम कर देंगे। जो CTET वाली मैराथन है उससे पहले आ जाएंगी ताकि आपको वहाँ भी हेल्प मिल जाए। और आज इतने कम लोग क्यों लग रहे हैं अभी तक, हैं पंद्रह सोलह हज़ार लोग यहाँ हैं अभी, क्या बात है, लेट शुरू किए हैं हम या फिर सो गए हैं या पढ़ने की आदत नहीं रही है, दो दिन छुट्टी क्या हुई संडे और मंडे। देखिएगा, अगर हम बात करें सी ऑप्शन।
Issues of land and livelihood, issues of hunger, issues of forest और इश्यूज ऑफ कुड़ुक कल्चर। यानी कि ये जो तोरांग है, ये जो सेंटर नेम है तोरांग, तोरांग क्या है? एक सेंटर है, और तोरांग का मतलब क्या होता है? जंगल, ठीक है, फॉरेस्ट। तोरांग का मतलब है, कुड़ुक लैंग्वेज में है ये, और इसका मतलब होता है क्या? जंगल। तो ये किस बारे में था, ये जो तोरांग सेंटर था ये किस बारे में था, ये पूछा है, बताइएगा फटाफट से बताइएगा, ठीक, फटाफट से बताइए। पांच मिनट हुए हैं अभी, आ जाओगे धीरे धीरे, कोई बात नहीं। इधर आ जाओ। अगर हम बात कर रहे हैं, ठीक है यदि अमीन, अगर हम बात करते हैं किसकी, सी ऑप्शन कह रहे हैं कितने, फिफ्टी सिक्सटी एट परसेंट लोग। Issues of land and livelihood यानी जमीन और जीविका की समस्याएं, इश्यूज ऑफ हंगर यानी भूख की समस्याएं, इश्यूज ऑफ फॉरेस्ट, देखिए भूख की समस्याओं पे तो इसमें बात नहीं हुई है। इश्यूज ऑफ कुड़ुक कल्चर बिल्कुल सही बात है, और कुड़ुक में ही तोरांग कहा जाता है जंगल को। और दूसरा है issues of land and livelihood यानी जमीन और जीविकाएं की समस्या, जीविकाओं की या जीविका की समस्याएं। तो ये इश्यूज ऑफ फॉरेस्ट यहाँ पे गलत नहीं होता, लेकिन हमारे पास हम देख रहे हैं तीन ऑप्शन का कोई आंसर नहीं है यहाँ पे, हम सिर्फ दो ही ऑप्शन सही चूज कर सकते हैं। तो उस केस में या तो ए सही है या फिर डी सही है। तो ए एंड डी बोथ का ऑप्शन है, यानी सी ऑप्शन एकदम सही है जितने भी लोग कह रहे हैं। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर टू पर। पांच दिन पांच मैराथन जैसा ही रखेंगे कुछ इस बार भी, देखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू है the spirit of team work is learned from which of the following, यानी जो टीम वर्क की स्पिरिट है, टीम वर्क की जो स्पिरिट है निम्नलिखित में से किसके द्वारा सहयोग भावना से कार्य करने का अभिप्राय सीखा जाता है, बताइएगा। ये कमेंट में कौन लोग रो रहे हैं, क्या हुआ, क्यों रोते हो इतना, खुश रहा करो यार, हैं? मेरे पापा जी के नाम पर करेक्शन नहीं होगा क्या, फॉर्म लॉक हो गया है। अट्ठाईस से कितना तीस तक थे, कब तक थे करेक्शन? पहले कहाँ सो जाते हो यार आप लोग, हैं? मान लिया कि अब सारा कुछ बताया था पहले से ही, वीडियो में प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दी थी। कल के वीडियो में मैं देख रही हूँ केवीएस वाले सब कुछ बता दिया है, उसके बाद भी ऐसे ऐसे सवाल पूछ रहे हैं कई लोग, और इसी चक्कर में फिर हमारा गड़बड़ हो जाती है, है ना, गड़बड़ हो जाती है, फिर पेपर में हम चीजें नहीं कर पाते। ठीक है बात, देखो एक बार फटाफट से, चलिए देखिएगा। <clears throat> सी ऑप्शन 88% लोग कह रहे हैं। चलिए बहुत बढ़िया, उन्नीस हजार लोग जागे, आ जाइए धीरे धीरे, कोई दिक्कत नहीं है। The spirit of team work यानी निम्नलिखित में से किससे सहयोग भावना से कार्य करने का अभिप्राय सीखा जाता है? फैमिली, हाँ फैमिली सिखा सकती है कि भाई एक दूसरे के साथ घुल मिल करके रहो, बेहतर बनो। स्पोर्ट्स एंड फैमिली, हाँ दोनों सिखा सकते हैं। स्पोर्ट्स में भी क्या होता है, टीम वर्क होता है, है ना, आप जीत और हार को एक्सेप्ट करना सीखते हो, टॉलरेट करना सीखते हो सामने वाले का पर्सपेक्टिव, क्योंकि जरूरी नहीं है हर किसी की बात जो है आपकी बात को आ, मतलब आपको ठीक लगे तो उसको भी आपको थोड़ा सा टॉलरेट करना है, या अपने तरीके से सामने वाले की जो डाइवर्सिटी है उसको टॉलरेट करना है, उसका भी पता चलेगा राय पूजा। अगर हम बात करते हैं फैमिली, सोसाइटी एंड स्पोर्ट्स, यानी परिवार, समाज और खेल, ये बात बिल्कुल सही है कि जो परिवार है, समाज है और खेल है यानी स्पोर्ट्स है, क्योंकि तीनों ही आ गए ना इसमें। कंडक्टिंग कंपटीशन आंसर नहीं हो सकता कि आप क्या कर रहे हैं, कॉम्पीट करा रहे हैं बच्चों को एक दूसरे से। ये हमारे अंदर कूट कूट के भर दिया गया है, है ना। हमें बेफालतू में ही ऐसी बचपन से आदत हो जाती है, वो बच्चा गोरा है, अच्छा तुम इतने गोरे नहीं हो, उसकी हाइट इतनी है तुम्हारी नहीं है, उसके इतने नंबर आते हैं तुम्हारे क्यों नहीं आ रहे, उसके पास ये है तुम्हारे पास क्यों नहीं है, तुम्हारे पास है तो देखो उसके पास तो ये नहीं है। या तो हम दूसरे को नीचा दिखाते हैं या अपने आप को ऊपर उठाते हैं या फिर कम समझते हैं। ये है कॉम्पिटिशन, ठीक। तो ये कंडक्टिंग कंपटीशन से किसी का भला हुआ नहीं है आज तक, है ना। इससे क्या होगा, बच्चे में एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन आएगी और वो भी बहुत ही फोर्स वाली, कुछ टाइम तक मोटिवेटेड फिर खत्म, ठीक। तो फैमिली या फिर वो अपने आप में इंफीरियोरिटी फील करेगा, जिस चीज के लिए वो बना है वो कभी रियलाइज ही नहीं कर पाएगा। तो ये क्या हुआ, फैमिली जो है, परिवार आपको कोऑपरेशन सिखाएगा, सोसाइटी सिखाएगी एक साथ कैसे रहते हैं, एक दूसरे की मदद कैसे करते हैं, टीम में काम कैसे करते हैं, ग्रुप में काम कैसे करते हैं। स्पोर्ट्स में भी टीम वर्क होता है, पूरी पूरी टीम हारती है या तो या फिर जीतती है, तो एक कोई एक इंडिविजुअल अपने हिसाब से चलेगा तो गड़बड़ है, लेकिन कंपटीशन क्रिएट करने से कोई भी टीम वर्क को बढ़ावा नहीं मिल रहा, और वो है भी तो वो हेल्दी नहीं है। तो C option is the right answer. याद रखिएगा ये वर्ड जो है कंपटीशन, इसको कोलैबोरेशन से रिप्लेस करेंगे, सहयोग की जरूरत है, एक साथ लाने की जरूरत है बच्चों को टीम वर्क में, ना कि कंपटीशन। तो जस्ट ऑपोजिट है टीम वर्क का, ठीक है। आपस में ही कॉम्पीट करने लग जाओ। बताओ क्वेश्चन नंबर थ्री देखो एक बार, इसका आंसर मैंने आपको फोटो में दे दिया है, जो पहचान लेगा वो जवाब दे देगा। <clears throat> ठीक है स्वीटी गुप्ता, एकदम स्वीट हैं आप। नौ मिनट हो चुके हैं सेशन को और हम तीसरे क्वेश्चन पे हैं और हम जुड़ चुके हैं लगभग साढ़े बीस हजार लोग। बहुत ही बढ़िया। मेरा CTET अच्छे प्रिपेयर हो गया है, बट मैं अदर लोगों के क्वेश्चन क्यों नहीं सॉल्व कर पा रहा हूँ? लोगों के तो लोगों ने अगर अपनी मर्जी से बनाए हैं तो कृपया उनसे बच के रहें। इस टाइम पे पेपर का टाइम है और जो सिर्फ प्रीवियस ईयर है, चाहे ऑफलाइन वाले भी कर लो सॉल्व, लेकिन टेढ़े मेढ़े क्वेश्चन मत करो अगर आपको लगता है कि सही सिलेबस के अकॉर्डिंग नहीं है चीज़ें। अगर दूसरा रीज़न ये भी हो सकता है कि आप अभी कॉन्सेप्ट समझने में गलती करते हो तो उनको देख के घबराना नहीं है, ठीक है ना, घबराना नहीं है। आ, लक्ष्य, I understand, ये बिल्कुल ख़तरनाक बातें हैं। <clears throat> शौर्य भी यहाँ बैठा हुआ है तो मैं इस पर फोकस थोड़ा सा नहीं करूँगी इस बात पे। अपने आप में बहुत ही ब्रूटल केसेस हैं अगर इस तरह की घटनाएं सामने आ रही हैं। बिल्कुल हम कह सकते हैं कि हम एजुकेटेड नहीं हैं, जस्ट लिटरेट हैं बहुत सारे लोग, एजुकेशन की ज़रूरत है सच में। देखिएगा, which of the following is not a social insect.
यानी कि सोशल इंसेक्ट का मतलब क्या, सामाजिक कीट नहीं है। चींटियां, टर्माइट्स, बीटल या हनी बी, इन तीनों के बारे में बात हुई है। बीटल के बारे में आपकी एनसीईआरटी में बात नहीं हुई है। टर्माइट्स होती है दीमक, दीमक भी क्या है, ग्रुप में रहती है। सोशल का मतलब जो ग्रुप में रहे, मतलब आसान भाषा में ऐसे ही समझ सकते हैं। और ग्रुप में ड्यूटीज डिवाइड हो जाती हैं, साथ साथ चलते हैं। आपने देखा होगा दीमक भरपूर रहती है एक जगह पे, चींटियां भी एक के पीछे दूसरे चलती हैं। अगर आप एनसीईआरटी में पढ़ेंगे ये आपको समरी भी मिल जाएगी। तो ये भी ग्रुप में रहती हैं, यानी सोशल हो गई, सोशल इंसेक्ट। हनी भी क्या है, हनी बी भी ग्रुप में रहती है। आपने देखा है, पूरा बोला जाता है ना मधुमक्खी का छत्ता बोलते हैं नॉर्मल भाषा में, तो ये क्या है, ग्रुप में रहती हैं पूरे, इनके बीहाइव्स होते हैं। लेकिन बीटल जो है, बीटल मतलब इसको झिंगुर कह लीजिए आप या भृंग कह सकते हैं हिंदी में, ये है आपका बीटल। ये बेचारा सॉलिटरी या अकेला रहने वाला प्राणी है और जीव है, जो भी आप कहना चाहें इसको। ये ग्रुप में नहीं चलता। आपने देखे बहुत सारे बीटल उड़ के जा रहे हैं इधर से उधर, झिंगुर जो है, ऐसा नहीं होता ना, एक आध की किसी की आवाज आती है। तो ग्रुप में ये सब ग्रुप में रहते हैं, चाहे वो चींटियां हो, दीमक हो, मधुमक्खी हो, लेकिन बीटल ग्रुप में नहीं रहता। तो C option is the right answer. अच्छा, एक और इसमें क्वेश्चन आता है ग्रुप को लेके, एक और इंसेक्ट है वास्प, जिसको हम एग्जैक्ट मेरे को याद नहीं है, भरड़ बोलते हैं आई थिंक, वो काट लेता है ना जो, तो वास्प भी ग्रुप में ही रहता है। ये भी पेपर में पूछा जा चुका है, तो हमें थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए कि वास्प क्या होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा क्या कहता है क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए, Valsad town is located in which direction from Hyderabad Telangana state. यानी वलसाद शहर जो है वो हैदराबाद शहर यानी तेलंगाना राज्य के, जो कि ऑफकोर्स अब तेलंगाना में है, के सापेक्ष किस दिशा में स्थित है। याद रखिएगा वलसाद आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है, अब जिन्होंने एनसीईआरटी नहीं पढ़ी उन्हें नहीं पता लगेगा। वलसाद कहाँ है, गुजरात में है, है ना। वो ट्रेन शुरू होती है, चलती है, ये वो पूरी जो कहानी है, तो वलसाद कहाँ है, गुजरात में है। हैदराबाद आपको बता ही दिया, तेलंगाना स्टेट के अंदर हो गया। अब इस केस में अगर हम देखें तो ये गुजरात यहाँ कहीं होगा, तटीय क्षेत्र है, और आंध्र प्रदेश या अगर हम तेलंगाना की बात कर रहे हैं तो ये यहाँ कहीं होगा, और इसको थोड़ा सा इधर करके लिखेंगे क्योंकि ये वाला तट हो गया बे ऑफ बंगाल वाला, इधर आपका इंडियन ओशियन वाला हो गया। तो ये देखें अगर, तो पहले तो ऊपर आना पड़ेगा क्योंकि ये साउथ में है, इसके मुकाबले गुजरात के मुकाबले क्या है, ये साउथ में है, तो इसका मतलब नॉर्थ तो जाना ही पड़ेगा, ऊपर की तरफ मतलब नॉर्थ, और इसके साथ साथ वेस्ट में भी जाना पड़ेगा, यानी वेस्ट। तो नॉर्थ वेस्ट, अगर इधर जाना होता तो नॉर्थ ईस्ट हो जाता। तो इसका आंसर क्या है, नॉर्थ वेस्ट, ठीक, नॉर्थ वेस्ट। एक बार मैप पे भी देख लेते हैं, मैप का एक क्वेश्चन निश्चित रूप से आएगा, ध्यान रखिएगा। देखिएगा अगर हम बात करते हैं यहाँ तो हमको पता है ये है तेलंगाना, हैदराबाद, ये आपको पीडीएफ मिल जाएगी, इससे रिवाइज कर लीजिएगा। और हमें पता है कि ये क्या ईस्ट में है, बे ऑफ बंगाल इसके बराबर में हम देख रहे हैं, इधर इंडियन ओशियन होगा, ठीक है ना, अगर Arabian Sea, sorry Indian Ocean नीचे होगा। अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे गुजरात की, तो ये सिंपल हम देख पा रहे हैं यहाँ पे तेलंगाना और गुजरात में कि तेलंगाना है यहाँ, और तेलंगाना से गुजरात तक जाने के लिए वेस्ट भी जाएंगे और नॉर्थ तो जाना ही है, तो नॉर्थ वेस्ट पहले तो सबसे पहले कहाँ जाएंगे, ऊपर तो जाना ही पड़ेगा और वेस्ट में भी, तो नॉर्थ वेस्ट में है तेलंगाना। ये क्या हो गया, वेस्ट हो गया ना, ये ईस्टर्न आपके जो स्टेट्स हैं इधर हैं, साउथ ये है ही, नॉर्थ वहां है, तो क्या हो गया, एक तो नॉर्थ मतलब ऊपर और वेस्ट, तो नॉर्थ वेस्ट, सिंपल आंसर इसका हो गया। कोई दिक्कत परेशानी इस बात को समझने में है अगर तो बता दीजिए, अगर नहीं है तो भी बता दीजिए। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर हम फाइव पर। आज बिल्कुल एनर्जी नहीं थी, मैंने ऐप पे तो छुट्टी ही की हुई है, कल वहाँ मिलेंगे होपफुली। इतनी वीकनेस है भयंकर, और ऊपर से ये पैर मेरा देखिएगा, बहुत ही बढ़िया। लाइक शेयर करना भी नहीं भूलना है भाई, वो भी करके जाना है। फर्स्ट टाइम है CTET का, मैंने नोट्स आपके पढ़े हैं, क्लास भी देख रही हूँ, पर कल मॉक लगा तो 83 ही आए, मुझे बहुत नर्वसनेस हो रही है। स्वीटी अभी तो जस्ट तीन सब्जेक्ट के आपको नोट्स मिले हैं, और अगर तीन सब्जेक्ट के नोट्स मिले हैं और अभी क्लास देखना शुरू किया है तो उसमें 83 कोई बुरा स्कोर नहीं है। अभी दो सब्जेक्ट के नोट्स और मिलेंगे आपको मैथ्स और EVS के, तो ये स्कोर बढ़ जाएगा। और रिपीटेडली प्रैक्टिस करना नहीं छोड़ना है इस टाइम पे। अगर नंबर आपका कुछ भी आ रहा हो मॉक में, मॉक कर रहे हो तो बस इसलिए करो कि आपको प्रैक्टिस हो जाए, वहाँ पे ढाई घंटे आप टाइम मैनेज कर सको। अब ज़्यादा मत सोचो कि नंबर कितने बढ़ा लूँ या क्या कर लूँ, जिन्होंने बहुत तैयारी की हुई है वो सोच सकते हैं ऐसा कुछ। देखिएगा सी ऑप्शन कह रहे हैं 89% लोग समझते हैं क्या कहानी है। Which of the following currency, यानी क्या कौन सी मुद्रा is used in Abu Dhabi, यानी अबू धाबी में किस मुद्रा का प्रचलन है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा हुआ है अबू धाबी की करेंसी के ऊपर, फटाफट से बताइएगा। डॉलर है, रुपीज है, दिरहम है या टका है? टका चलता है बांग्लादेश में, ये बात हमें पता है, नहीं पता तो पता कर लेते हैं। एक क्वेश्चन आ जाता है करेंसी पे भी, और ये तो रिपीटेडली सेम ही क्वेश्चन आता है क्योंकि एनसीईआरटी में यही है। इंडिया की अगर हम अपने नॉन कंट्री की बात करें, और भी जगह है वैसे, तो इंडिया रुपीज हो गया, डॉलर यूएसए, और भी कंट्रीज हैं इस तरह की उसके आसपास वाली, कनाडा वगैरह हो गया, बट यूएसए के लिए हम जनरली डॉलर का इस्तेमाल कर रहे हैं। हाँ, दिरहम ही बचता है, अगर आप एलिमिनेट भी करते हैं, अगर आप ऑप्शंस हटा भी देते हैं तो एकमात्र उत्तर क्या बचता है, दिरहम। कहाँ यूज होता है? यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में, चाहे वो दुबई हो चाहे वो अबू धाबी हो, क्या यूज होगा? दिरहम करेंसी यूज होगी। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। कोई दर्द परेशानी नीरज सिंह कॉमेडी किंग बताइए, अगर है तो बता दीजिए, नहीं है तो भी बता दीजिए। चंचल यादव दिल भेज रहे हैं। आकांक्षा कह रही है मैम आप ललन टॉप पे बहुत अच्छा किए हो। अच्छा धन्यवाद आकांक्षा, आपको पसंद आया। वो एक छोटी सी कन्वर्सेशन थी, उस दिन मैं सोई भी नहीं थी पिछली रात को, क्योंकि मतलब इसलिए नहीं कि <laughs> ललन टॉप पे जाना था, इसलिए कि मैं दिन में एक सेमिनार था सुबह इस कोने पे दिल्ली के, और शाम को उस कोने पे दूसरी जगह। देखिएगा खैर, Central Bank of United Emirates, ये क्या है, यूएई की करेंसी हो गई, फिफ्टी दिरहम आपको फोटो में देख पा रहे हैं आप, देखिएगा। तो दिरहम्स यूएई में चलेंगे, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में, चाहे वो दुबई की बात हो रही है, यहाँ पे इनकी अबू धाबी की बात हो रही है, जितनी भी कंट्रीज हैं बेसिकली यूएई में। देखिएगा क्वेश्चन नंबर नहीं, सब में तो नहीं चलेगा खैर, सऊदी वगैरह में फिर अलग चलेगा। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, यूएई में, यूएई के जितने भी <clears throat> जगहें हैं वहां पे चलेगी आपकी दिरहम।
चिराव, चिराऊ पे इतनी बार क्वेश्चन आया है। चिराव की अगर हम बात करते हैं या हिंदी में चिराऊ कहते हैं इसको, तो चिराऊ पे कई बार क्वेश्चन आया है। चिराव क्या है बताइए? डांस है। किस जगह का है ये आपको देखना है। बैम्बू के साथ किया जाता है यानी बांस के साथ। तो इन चिराव डांस, जो चिराव नृत्य है, people sit in pairs in front of each other, यानी मान लीजिए पेयर्स में, जोड़ों में बैठ गए एक दूसरे के सामने, दो दो लोग बैठे हैं, आमने सामने बैठे हुए लोग हैं, होल्डिंग बैम्बू स्टिक्स, यानी बांस की जो लकड़ियां हैं, बांस हैं, उनको ग्राउंड पे ऐसे रख के बैठे हुए हैं। एज दी ड्रम बीट्स, जैसे ही ड्रम की आवाज आती है क्या करते हैं, the bamboos are beaten to the ground, उसको बजाएंगे डम डम डम, बैम्बू को आवाज आएगी, ठीक। Dancers step in and out of the bamboo sticks and dance to the beat, मतलब कुल मिला के बात क्या चल रही है, चिराव डांस में पेयर्स में बैठे हैं लोग और डांस करते हैं, जैसे ही ड्रम की आवाज आएगी बैम्बू का यूज करके। ये बात याद रखिएगा, बैम्बू का यूज करके यानी बांस का प्रयोग करके डांस कहाँ किया जाता है और क्या कहते हैं उसको, तो चिराव कहते हैं। और ये कहाँ का नृत्य है, ये मिजोरम का नृत्य है, ठीक है ना। मणिपुर होगा इसका आंसर, ना असम ना उड़ीसा, क्योंकि ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, इसमें ऐसा कुछ नहीं हो सकता कि आपको कोई और बता दे। तो मिजोरम चिराव याद रखिएगा, चिराव डांस कहाँ का है, मिजोरम का, बैम्बू का प्रयोग करके किया जाता है। अच्छा, बैम्बू पे एक और चैप्टर है अलग से, जिसको हम कहते हैं ना वो आपकी झूम खेती, उसके बारे में भी कुछ कुछ चीजें हैं, वो भी आप पढ़ लीजिएगा, ये खेती से याद आया। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, rain water from the roof top, यानी जो पानी है किसका, बारिश का, फ्रॉम the roof top, जो छत से छत पर वर्षा के पानी का संरक्षण, यानी rain water from the roof top was conserved and used for recharge of ground water. This traditional method was used by which of the following states, यानी जो छत पर वर्षा के पानी का संरक्षण करके भौम जल को पुनः आवेक्षित कर रहे हैं। इसका सिंपल मतलब इंग्लिश में समझते हैं, जो रेन वाटर है उसको आप रूफ टॉप पे, छत पे कंजर्व कर रहे हैं, जिससे कि उसको दोबारा से यूज किया जा सके या रिचार्ज कर सके हम, एटलीस्ट ग्राउंड वाटर को ही रिचार्ज कर लें, है ना, ताकि हमारा ग्राउंड वाटर लेवल कम ना हो, ठीक है ना। बताइएगा एक बार कौन से स्टेट की बात हो रही है। गुरमीत मलिक कह रही मैम केवीएस की तैयारी करने से सुपर टेट में फायदा होगा या नहीं? मैम पेडागॉजी में 90 में से 75 आ रहे हैं, कंटेंट के क्वेश्चन नहीं लगाए, EVS नोट्स प्लीज दे देंगे गुरमीत, EVS के नोट्स अभी जल्दी दे देंगे। ऑफ कोर्स एक दूसरे से आपको अगर आप केवीएस की तैयारी कर रहे हैं सुपर टेट में निश्चित रूप से फायदा होगा, क्यों नहीं होगा। हिंदी इंग्लिश वहां भी आती है, है ना, और वहां आपका टीचिंग स्किल भी आएगा जहां तक है वो भी सिलेबस में होगा ही, ठीक है। 126 नंबर आ रहे हैं मॉक लगाने में आपकी वजह से, शालिनी मिश्रा कह रही हैं, बस आशीर्वाद दो। बहुत बड़ा शालिनी, आप एक एक सौ तीस प्लस लेके आओ, फिर हम बैठ के डिस्कशन करेंगे, चैनल पे इंटरव्यू करेंगे। कोशिश ऐसी ही है, सबके साथ नहीं हो पाता है बट स्टिल कोशिश करेंगे, ठीक है जी। मॉरल डाउन हो रहा है ऑनलाइन मॉक में, पढ़ाई करो अब तो बस, इस टाइम पे टेंशन मत लो, कौन सा मॉरल और कुछ भी नहीं, कुछ नहीं सोचना है ना। अट्ठाईस हजार के अट्ठाईस हजार लोग हैं, डेली जो पढ़ाई चल रही है वो दबा के करो। मॉक टेस्ट सिर्फ इसलिए दो कि प्रैक्टिस हो जाए इस टाइम पे, और जहां पे गलती है उसको एनालाइज करो, सिंपल।
देखिए अगर हम बात कर रहे हैं rain water from the roof top, specially जिन्होंने ज्यादा पढ़ा है वो इस टाइम पे मॉक टेस्ट से फायदा ज्यादा ले लेंगे, जिन लोगों ने पढ़ा ही कम है तो उनका मॉरल डाउन होगा, लेकिन फिर वो एनालिसिस करके गलतियां हटा दें अपनी तो उनका काम बन जाएगा। फटाफट से बताइए, राजस्थान की बात हो रही है, ऑफकोर्स राजस्थान की बात हो रही है। छत पर वर्षा के पानी का संरक्षण करके भौम जल को पुनः आवेशित किया जाता है, जिससे ग्राउंड वाटर लेवल को ठीक किया जा सके। राजस्थान की प्रॉब्लम है। B option is the right answer over here. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर एट पर। देखिएगा एक बार question number eight, Brahmaputra river flows through which of the following states in India. यानी ब्रह्मपुत्र जो नदी है वो भारत के किस राज्य से होकर गुजरती है। ये नदी का क्वेश्चन पहली बार देखने को मिला है कि किस राज्य से होकर गुजरती है, ये पूछा है। तो इस बार आप नदियां भी एक बार पढ़ लीजिएगा, EVS में थोड़ी सी नजर मार के चले जाइएगा, जरूरी नहीं है दोबारा क्वेश्चन आए, बट क्या पता आप दे ही दिया है तो और आपके पास समय है तो क्यों नहीं। ठीक है जी, क्यों नहीं, why not. ठीक है बात, बहुत ही बढ़िया। लाइक शेयर करने में कंजूसी बरत रहे हैं आप, पहले ही एनर्जी कम है। देखिएगा क्वेश्चन नंबर एट का आंसर दे रहे हैं सी। पानी पी ले भाई, कफ, और नहाओ रात को कोल्ड ड्रिंक पियो बेटा। ब्रह्मपुत्र रिवर कहां से बहेगी? सी ऑप्शन कह रहे हैं सिक्सटी टू परसेंट लोग, अरुणाचल प्रदेश एंड असम। बिल्कुल ये फैक्चुअल क्वेश्चन हो गया, इसमें मैं और आप अभी कुछ नहीं कर सकते। बाकी गंगा कहाँ से निकलती है ये सब भी एक बार देख लेना, क्योंकि ये ऐसा पहली बार ही हुआ है, अदरवाइज ऐसे रिवर्स पे क्वेश्चन नहीं आता EVS में, तो एक आध क्वेश्चन क्या पता टपक जाए। ये भी हर सेट में नहीं आया, किसी एक आध ही सेट में आया इस तरह का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिएगा, family plays an important role in socialisation, यानी जो परिवार है वो समाजीकरण की भूमिका में, कि हम समाज के नियम कायदे कानून तौर तरीके, कोई घर में आता है नमस्ते करते हैं, पानी देते हैं, बिठाते हैं, बेइज्जती नहीं करते हैं, बड़ों की बातें सुनते हैं, मतलब समाज में क्या चीजें एक्सेप्टेबल हैं क्या नहीं, ये सब जो हम सीखते हैं, परिवार इसमें इंपॉर्टेंट रोल निभाता है, क्योंकि आप सीधा प्रकट जो है भगवान से या जहां से भी कहाँ होते हैं, परिवार में होते हैं दुनिया में, पड़ोसी के यहाँ नहीं, अपने परिवार मतलब फैमिली के अंदर। तो फैमिली आपको सिखाती है कि क्या चीजें डिजायरेबल हैं और कैसे बिहेव करते हैं सबसे पहले, बाद में दुनिया सिखाती है, स्कूल सिखाता है। तो in this regard the family is an agency of, यानी परिवार जो है वो क्या, किस, कैसा माध्यम है, परिवार कैसा माध्यम है ये हम सबको पता है। फैमिली क्या है? प्राइमरी सोशलाइजेशन, प्राथमिक समाजीकरण का उदाहरण है। पीएफ से याद रख लीजिएगा, फैमिली प्राइमरी होती है, सिंपल, बाकी सब कुछ सेकेंडरी है या ऑप्शन पे डिपेंड करेगा। स्कूल हमेशा सेकेंडरी होगा। और सोशलाइजेशन की प्रक्रिया जन्म से मृत्यु तक चलती है, जन्म से पहले नहीं चलती, इन्फेंसी से ही शुरू होती है, क्योंकि हम पेट के अंदर तो नहीं सीख रहे होते कैसे किसको पानी देना है, किसको नमस्ते करनी है। तो प्राइमरी सोशलाइजेशन फैमिली के द्वारा होगा। सेकेंडरी क्या होगा? सेकेंडरी होगा आपका स्कूल के द्वारा। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, क्योंकि जब आप तीन साल के कम से कम हो जाते हैं तब तो प्ले वे जाएंगे। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, many movements have endorsed the need to save the environment, यानी वातावरण को बचाने की कई मुहिम चली है, कई आंदोलनों को समर्थन मिला है। ये एनसीईआरटी का सवाल है। Who amongst the following played a crucial role in the Chipko Andolan of 1970s? यानी निम्नलिखित में से किसने 1970 के चिपको आंदोलन में निर्णायक भूमिका निभाई, यानी चिपको मूवमेंट का हीरो कौन था, या हम कहें किसने ज्यादा बेहतर काम किया चिपको मूवमेंट में। तो वंदना शिवा हैं, सुंदरलाल बहुगुणा हैं, मेधा पाटकर हैं या बाबा आमटे हैं। तो हम सब ने सुंदरलाल बहुगुणा की स्टोरी जो है वो EVS में पढ़ी है, एनसीईआरटी में। जिन्होंने नहीं पढ़ी थोड़े दिन रुक जाओ, थोड़े दिन मतलब दो दो दिन, परसों आपको मिल जाएगा। कल तो मेरे टाइपिस्ट अवेलेबल नहीं है, परसों जहाँ तक आपको EVS के नोट्स मिल जाएंगे शाम तक। तो सुंदरलाल बहुगुणा इंग्लिश में पहले से शेयर किए हुए हैं, एक बार इतने उनको पढ़ लेना। सुंदरलाल बहुगुणा की अगर हम बात कर रहे हैं तो इन्होंने चिपको मूवमेंट, जिसमें पेड़ को पकड़ के लोग खड़े हो जा रहे थे और बहुत सारी चीजें हुई थी। चलिएगा आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर इलेवन। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए क्या कहता है। ये कहता है due to construction of large dams in the states of Maharashtra, यानी महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और गुजरात में बड़े बांधों के निर्माण के कारण the indigenous people were compelled to move out of their habitats. जो वहां के आसपास के लोकल लोग थे, स्थानीय व्यक्तियों को अपने प्राकृतिक आवास को छोड़कर जाना पड़ा, है ना। भाई डिस्टर्ब कर रहे हो आज तुम, बट कोई बात नहीं। देखिए अगर हम बात करें तो ये जो मूवमेंट है वो क्या कहलाएगा, फटाफट से बताइए, फटाफट से बताइए। नीरज सिंह क्या पूछ रहे हैं, मैम मैं डीएलएड कर रहा हूँ, ग्रेजुएशन में आर्ट्स इंग्लिश ऑनर्स था, तो क्या मैं CTET पेपर दो में मैथ्स और साइंस ले सकता हूँ? आ, ले सकते हो, इसमें एज सच इन्होंने कोई रूल दिया नहीं होता। जनरली परसेप्शन यही चलता है कि आप अगर ह्यूमैनिटीज से हैं तो एसएसटी लें, बट ले सकते हो। देखो एक बार अगर हम बात करें तो due to construction of large dams in the states of Maharashtra, Madhya Pradesh and Gujarat. बताइए बताइए बताइए, अभी तक तो ऐसा कोई रूल नहीं है। देखिए डी कह रहे हैं कई लोग, बिल्कुल ट्रांसफर, ये कोई ट्रांसफर तो बिल्कुल भी नहीं है, तो बहुत ही आसान सी भाषा हो गई। आउट माइग्रेशन, ये माइग्रेशन का ही हिस्सा है अगर बाकी सबको भी देखें तो ठीक। इमिग्रेशन, एक देश से आप दूसरे देश में, फॉरेन कंट्रीज के कॉन्टेक्स्ट में इमिग्रेशन यूज होता है, बट यहाँ क्या बात हो रही है, लोगों को अपनी विल के अगेंस्ट, अपनी चाहत के अगेंस्ट, अपने लोकल एरिया को, अपने नेटिव प्लेस को, अपनी जगह को, अपनी जन्मभूमि को छोड़ के दूसरी जगह पे विस्थापित किया गया है। वर्ड पे ध्यान दीजिएगा, विस्थापन कहते हैं, विस्थापित किया गया है, उनको डिस्प्लेस किया गया है, क्योंकि वहां कोई डैम बन रही है, कोई रोड बन रही है, कोई एयरपोर्ट बन रहा है कहीं, तो उन लोगों को डिस्प्लेस कर दिया जाता है, ये डिस्प्लेसमेंट कहलाता है। नेहा फ्रॉम आरा, करियर पर मॉक टेस्ट को कितनी बार भी अटेम्प्ट कर सकते हैं या ओनली वन टाइम? कितनी भी बार। मैं आपके ऑनलाइन क्लास में, ऑफलाइन क्लास में एडमिशन ले रही हूँ, हेल्प मी। ऑफलाइन क्लास तो फ्री होगी अभी CTET के लिए, केवीएस के लिए शायद बैच देखने को मिले, वो बता देंगे। ठीक है जी, चलिए आगे बढ़े। अब आपकी इजाजत हो तो हम आगे बढ़ जाएं।
देखिएगा अगर हम बात करें तो ये डिस्प्लेसमेंट कहलाएगा जब व्यक्ति अपनी विल के अगेंस्ट दूसरी जगह पे उसकी नेटिव प्लेस से कहीं और आप उसको विस्थापित कर रहे हैं। इमिग्रेशन अपनी मर्जी से भी हो सकता है, आप फॉरेन कंट्री चले गए, ठीक। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व समझने का प्रयास करेंगे, समझने का क्या करेंगे, प्रयास करेंगे। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। We should not leave cooked food uncovered और unrefrigerated for long duration. Which agents are responsible for spoilage of cooked food? यानी हमें पके हुए भोजन को खुला या बिना फ्रिज में रखे लंबी अवधि तक के लिए नहीं छोड़ना चाहिए। बोलते ना मम्मी, बेटा सब्जी फ्रिज में रख दियो या शौर्य दूध फ्रिज में रख दियो, हैं क्यों? क्योंकि अगर हमने जो भी बना हुआ खाना है या अनकवर्ड फूड है, अगर उसको लंबी ड्यूरेशन के लिए ऐसे ही छोड़ दिया तो वो हो जाएगा खराब। उस खराब होने को किसकी वजह से खराब होता है ये हमसे पूछा है। यानी निम्नलिखित में से कौन सा कारक पके हुए भोजन को बेकार करने के लिए जिम्मेदार है? इंसेक्ट्स तुरंत आ जाते हैं क्या? इंसेक्ट्स हैं, अगर पहले से घूम रहे हो तो आ भी सकते हैं, बट ये तो रीजन नहीं होता कि कीड़े खा जाएंगे, है ना, वायरस लग जाएगा। कोरोना थोड़ी लग जाता है खाने को, वो कोरोना के टाइम पे लगता था, अब नहीं लगता, है ना। वो भी बने हुए कुक्ड फूड की बात हो रही है, तो कुक्ड फूड में तो नहीं लगता था। फंगस या बैक्टीरिया, आप देखते हैं कि फंगस तो बहुत बाद की कहानी है कि आपने जमाने भर के लिए छोड़ दिया उसको, तब कहीं फंगस लग सकती है। बैक्टीरिया है जो मेन रीजन है जिसके लिए कहा जाता है कि बिना फ्रिज के मत रखो लंबे समय तक, नहीं तो वो खाने योग्य नहीं बचेगा। तो बैक्टीरिया की वजह से वो खराब हो जाता है, उसमें बैक्टीरिया डेवलप हो जाते हैं, ठीक है जी। तो आंसर है इसका डी, ना कि फंगस, क्योंकि बात हो रही है कुक्ड फूड को।